तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दुनिया के सबसे बेहतरीन या फिर बोले तो सबसे अधिक ताकतवर दो क्रूज मिसाइलों को कंपेयर करके बताऊंगा, जिनमें से एक मिसाइल तो अमेरिकी कंपनी रेथियॉन की तरफ से निर्माण किया हुआ Tomahawk missile है, जबकि दूसरा अमेरिका के प्रतिद्वंदी रशिया के द्वारा निर्माण किया हुआ kalibr missile है। तो दोस्तों, इन दोनों मिसाइलों में कौन सा अधिक ताकतवर है और कौन से मिसाइल का क्या क्षमता है, इसके बारे में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, कई दशकों तक अमेरिका के पास एक तरीके से लॉन्ग रेंज क्रूज मिसाइल के कैपेबिलिटी के मामले में बढ़ोतरी हासिल था। खास करके अगर देखा जाए तो kalibr मिसाइलों के डेवलपमेंट से पहले माना जाता था कि ऐसा कैपेबिलिटी सिर्फ वेस्टर्न देशों के पास ही है, पर kalibr मिसाइलों को डेवलप करने के साथ साथ रशिया के द्वारा ये जो एक तरफा बढ़ोतरी था उसे बदल दिया गया और एक तरीके से रशिया अमेरिका के बराबर में आ गया। दोस्तों, रशिया के ये जो kalibr missile है, ये लॉन्ग रेंज क्रूज मिसाइल तो है ही, साथ में ये एंटी शिप रोल में भी इस्तेमाल हो सकता है। और अगर अमेरिका के Tomahawk मिसाइलों को देखा जाए तो इसका एक प्रीवियस एंटी शिप वर्जन तो था, लेकिन उसे सर्विस से विड्रॉल कर लिया गया और उसके कुछ वेरिएंट को लैंड अटैक वेरिएंट में तब्दील कर दिया गया। मतलब अभी भी अमेरिका लॉन्ग रेंज के एंटी शिप रोल के लिए मिसाइलों का फिलहाल डेवलपमेंट ही कर रहा है। दोस्तों, बीते अगर 30 साल में देखा जाए तो अमेरिका के द्वारा कई सौ Tomahawk क्रूज मिसाइलों को जहाजों से और सबमरीनों से कई सारे लैंड टारगेटों को तबाह करने के लिए दागा जा चुका है, जिनमें Middle East, North Africa, Yugoslavia और Afghanistan में दागे जाने वाले मिसाइल तक शामिल है। दोस्तों, रेथियॉन कंपनी की तरफ से डेवलप किया हुआ Tomahawk क्रूज मिसाइलों को subsonic cruise missile कहा जाता है, जिसका रफ्तार 890 किलोमीटर पर आवर है, जो कि एक सिविलियन एयरक्राफ्ट के रफ्तार के लगभग बराबर का है। पर Tomahawk missile के जो रेंज है, मतलब 1500 किलोमीटर रेंज, यही इसे सबसे अधिक पॉपुलर बनाता है। इतने अधिक रेंज होने की वजह से इन मिसाइलों को offensive हथियार के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है और ये अमेरिका के बेड़े को दुश्मन के एरिया के नजदीक ना ले जाके भी दुश्मन के ऊपर हमला करने का क्षमता देता है। जबकि अमेरिका के इस monopoly को रशिया के द्वारा 7 अक्टूबर 2015 के दिन ध्वस्त किया गया, जब रशिया के जेपेट क्लास के frigate Dagestan और तीन Buyan-class के कॉर्वेट के द्वारा Caspian Sea के अंदर ही रह के Vertical लॉन्चिंग सिस्टमों का इस्तेमाल करके 26 Kalibr क्रूज मिसाइलों को दागा गया। दोस्तों, ये जो 26 मिसाइल थे, इनमें से हर एक मिसाइल का लंबाई करीबन 9 मीटर था और ये मिसाइल Iran और Iraq के टेरिटरी के ऊपर से गुजरते हुए करीबन 1700 किलोमीटर के डिस्टेंस कवर किया और सीरिया के अंदर 11 टारगेटों को हिट किया। रशिया के द्वारा इन मिसाइलों को दागते हुए सीरियन आर्मी के मदद के स्वरूप आतंकियों के ठिकानों और फ्री सीरियन आर्मी के ठिकानों को ध्वस्त किया गया था। जबकि दोस्तों, ये घटना के बाद अमेरिका के पेंटागन के द्वारा भी एक रिपोर्ट जारी किया गया और पेंटागन के रिपोर्ट के मुताबिक जिन 26 मिसाइलों को दागा गया था उनमें से चार मिसाइल इंजन के कुछ खामी के वजह से समुद्र के अंदर ही क्रैश हो गया था, पर इन मिसाइलों से किसी का कोई हताहत नहीं हुआ। और पेंटागन के मुताबिक अभी भी रशिया को इन मिसाइलों को लेकर कई तरीके के डेमोन्स्ट्रेशन करना बाकी है और इन डेमोन्स्ट्रेशनों के बाद ही रशिया लॉन्ग रेंज के ये अटैक कैपेबिलिटी को हासिल कर सकता है।
जो फ़िलहाल अमेरिका के पास ही है। और दोस्तों, पेंटागन के इस रिपोर्ट के बाद रशिया के द्वारा ज़्यादा इंतज़ार नहीं किया गया और रिपोर्ट के बदले में एक नया ऑपरेशन को अंजाम देते हुए तुरंत जवाब दिया गया। 9 दिसंबर 2015 के दिन रशिया के एक इम्प्रूव्ड किलो क्लास के डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन रोस्टोव नाडनु के द्वारा कई सारे कैलिबर मिसाइलों को दागा गया। इन मिसाइलों का भी ठिकाना सीरिया के अंदर स्थित आतंकी ग्रुप और रेबल्स थे। रिपोर्ट के मुताबिक ये रशिया के सबमरीन फोर्सेस के ऐसा पहला प्रदर्शन था। इवन ये भी बताया जाता है कि किलो क्लास के सबमरीनों के द्वारा इन मिसाइलों को पानी के नीचे रह के ही दागा गया। जबकि दोस्तों, इसके बाद कुछ दिन के अंदर ही रशिया के द्वारा और एक ऐसा ही मिशन को अंजाम दिया गया और ये मिशन 2016 में रशिया के एक फ्रिगेट के द्वारा मेडिटेरियन से दिया गया था, जहां पे कैलिबर मिसाइलों ने सीरिया के शहर एलेपो और इदलब में कम से कम तीन ठिकानों को ध्वस्त किया था। जबकि अगर देखा जाए तो 2015 और 2016 के इन मिशनों के दरमियान रशिया के कई सारे फाइटर एयरक्राफ्ट सीरिया में तैनात थे, जिनके द्वारा इससे कम खर्चे में ही ऐसे ठिकानों को हवाई स्ट्राइक करके तबाह किया जा सकता था। इवन रशिया के कई सारे बॉम्बर्स एयरक्राफ्ट ऐसे भी है जो सीरिया तक उड़ान भर सकता है और एक ही उड़ान में रशिया से सीरिया तक आके ऐसे ठिकानों को तबाह करके वापस भी जा सकता है। पर रशिया के द्वारा कैलिबर मिसाइलों को इसलिए चुना गया ताकि रशिया अपने नेवी के लॉन्ग रेंज कैपेबिलिटी को दुनिया के सामने प्रदर्शित कर पाए। इवन इससे रशिया एक तीर में दो शिकार करने का भी प्रयास किया। मतलब एक तरफ़ जहाँ पे अपने कैपेबिलिटी को दुनिया को दिखाया तो वहीं पे दुनिया के जिन देशों के द्वारा कैलिबर सीरीज़ के शॉर्ट रेंज के मिसाइलों का इस्तेमाल किया जा रहा था, उन्हें भी इन मिसाइलों के प्रति आकर्षित किया गया। दोस्तों, दुनिया में कैलिबर मिसाइल के करीबन एक डजन से भी अधिक अलग अलग वेरिएंट है, जिनमें इन मिसाइलों के वेरिएंट इसके लॉन्च प्लेटफॉर्म, इसका रेंज और इसके ओवरहेड के क्षमता के साथ साथ इसके स्पीड के ऊपर भी डिपेंड करता है। और अलग अलग वेरिएंट के मिसाइल के लंबाई भी काफ़ी अलग है, जो करीबन छह मीटर से लेके नौ मीटर के दरमियान हो सकता है। पर दोस्तों, चाहे कैलिबर मिसाइल के कन्वेंशनल वेरिएंट हो या फिर इसके परमाणु शक्ति संपूर्ण वेरिएंट हो, ये मिसाइल करीबन साढ़े चार सौ किलोग्राम के ओवरहेड को कैरी कर सकता है। कैलिबर मिसाइल के एंटी शिप वेरिएंट भी है, जो शिप लॉन्च, सरफेस लॉन्च और सबमरीन लॉन्च तीन अलग अलग तरीके के डेजिग्नेशन के साथ आता है। और नेटो के द्वारा इसका नामकरण S S N twenty seven के रूप में किया गया है, जबकि इसके सरफेस लॉन्च को three M fifty four T और सबमरीन लॉन्च को थ्री एम फिफ्टी फोर के कहा जाता है, जो relatively land attack cruise missile के तुलना में काफ़ी कम रेंज का है और रिपोर्टों के मुताबिक इसका रेंज 500 से 760 किलोमीटर के दरमियान है। मिसाइलों को ऐसे डिज़ाइन किया गया है कि यह दुश्मन के रडार को अवॉइड करने के लिए समुन्द्र के पानी से लग के उड़ान भर सकता है। मिसाइलों में रशिया के द्वारा एक थ्रस्ट वेक्टरिंग नोजल का भी इस्तेमाल किया गया है, जो मिसाइलों को स्ट्रेट लाइन के जगह में बेहतरीन मैन्यूवर के साथ उड़ने में मदद करता है। इसके अलावा मिसाइलों में रशिया के तरफ़ से एक्टिव रडार का भी इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों, इवन मिसाइल के एक यूनिक फीचर ये भी है कि जब इसका एंटी शिप वेरिएंट दुश्मन के जहाज़ के काफ़ी करीब आ जाता है तो ये मिसाइल के रफ्तार को मार्क 0.8 से बढ़ा के मार्क 3 तक कर देता है। साथ ही साथ इसके जो ऊंचाई है वो भी घट के सिर्फ़ 4.6 मीटर का रह जाता है, जो दुश्मन के जहाजों में तैनात डिफेंसिव सिस्टमों के लिए इतना मुश्किल क्रिएट करता है कि ये लगभग डिटेक्ट कर पाना या डिटेक्ट करने के बाद ध्वस्त कर पाना नामुमकिन बन जाता है। दोस्तों, कैलिबर मिसाइल के लैंड अटैक वेरिएंट जिसे थ्री एम फोर्टीन टी या फिर थ्री एम फोर्टीन के कहा जाता है, वो एंटीशिप मिसाइलों के जैसे मार्क थ्री के रफ्तार तक तो नहीं पहुंच सकता, लेकिन इसमें इंटरनल गाइडिंग सिस्टम से लैस है जो जीपीएस बेस्ड सिस्टम के तुलना में अधिक इफेक्टिव है और साथ में इसका रेंज करीब करीब 2400 किलोमीटर तक है। कैलिबर मिसाइल के तीसरा और एक वेरिएंट है जिसे 91 आरटी या फिर 91 आरई कहा जाता है, जो बेसिकली एंटी सबमरीन टॉर्पीडो को 50 किलोमीटर के रेंज में दागने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मिसाइल के द्वारा टॉर्पीडो को दुश्मन के जहाज के नजदीक ले जाके लॉन्च किया जाता है और जिस समय मिसाइल और टॉर्पीडो एक दूसरे से अलग होता है तभी टॉर्पीडो शुरू होता है और टॉर्पीडो शुरू होने के बाद अपने निर्धारित टारगेट को खोजते हुए ये टारगेट की तरफ जाता है और टारगेट को तबाह करता है। दोस्तों, फिलहाल किलो क्लास के सबमरीनों में कैलिबर सीरीज के मिसाइलों को डिप्लॉय किया गया है, जबकि रशिया के द्वारा इससे भी अधिक ताकतवर जैसे कि अकूला, लाडा और यासिन क्लास के सबमरीनों में भी इन मिसाइलों को तैनात किया जा रहा है। जबकि रशियन नेवी के सरफेस शिप जैसे कि फ्रिगेट्स और कॉर्वेट्स में भी कैलिबर क्लास के मिसाइलों को तैनात किया गया है। दोस्तों, रशिया के जो जेपर्ड क्लास के फ्रिगेट है ये कम से कम आठ कैलिबर मिसाइलों को कैरी कर सकता है, जबकि एक रशियन नेवी के बड़े आकार के डिस्ट्रॉयर कम से कम ऐसे चालीस मिसाइलों को कैरी कर सकेगा। पर रशिया के द्वारा फिलहाल कैलिबर मिसाइलों को छोटे आकार के जहाजों में ही तैनात किया जा रहा है और इसके इस्तेमाल से ही रशिया फिलहाल बड़े बड़े अचीवमेंटों को हासिल कर रहा है। मिसाइलों के जो एक्सपोर्ट वेरिएंट है वो बेसिकली 200 से 300 किलोमीटर रेंज वाला ही मिसाइल है और रशिया फिलहाल इन मिसाइलों को अधिक रेंज के साथ मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजिम के ट्रीटी के वजह से एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहा है। ये जो मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजिम है ये असल में किसी भी देश को 300 किलोमीटर से अधिक रेंज के मिसाइलों को बेचने से रोकता है, जो इस ट्रीटी के अंतर्गत नहीं है। रशिया के कैलिबर मिसाइलों को फिलहाल रशियन नेवी के किलो क्लास के सबमरीनों के अलावा कई सारे अन्य देशों के किलो क्लास के सबमरीन में भी डिप्लॉय किया गया है, जिनमें चाइना, इंडिया, अल्जीरिया, वियतनाम और ईरान भी शायद शामिल हो सकता है। इसके अलावा इंडियन नेवी के तलवार क्लास के छह जहाजों में भी कैलिबर क्लास के या फिर कहे तो क्लब सीरीज के मिसाइलों को तैनात किया गया है। चाइना के द्वारा दोस्तों जो वाई जे एटीन नामक लॉन्ग रेंज के क्रूज मिसाइल का डेवलपमेंट किया गया है, ये बेसिकली रशियन कैलिबर या klub missile के ही चाइनीज क्लोन है। डजन भर से भी अधिक मिसाइलों के अलग अलग वेरिएंटों के डेवलपमेंट के बाद अब खबर यह भी है कि शायद रशिया के द्वारा इसके एयर लॉन्च वर्जन को भी तैयार किया जाए, जो कि T U one forty two maritime patrol एयरक्राफ्टों के द्वारा इस्तेमाल किया जा सके। और फिलहाल ऐसा एयरक्राफ्ट इंडिया और रशिया के नेवी के द्वारा ही इस्तेमाल किया जा रहा है। इसके ग्राउंड लॉन्च एंटीशिप वेरिएंट के भी डेवलपमेंट का इरादा रखा जा रहा है ताकि ये शोर बेस कोस्टल डिफेंस के रूप में भी तैनात किया जा सके। इवन दोस्तों, हाल ही में आप लोग मेरे एक वीडियो में ही कंटेनर मिसाइल के बारे में भी सुने होंगे, जो कि सिविलियन जहाजों में तैनात कंटेनरों से दागा जा सकता है और इसके लिए भी रशिया के द्वारा कैलिबर मिसाइल के क्लब के वेरिएंट का ही इस्तेमाल किया गया। पर इसे लेके कई सारे एक्सपर्टों का कई अलग अलग तरीके के धारणा भी है। पर अगर फाइनली इन मिसाइलों को अमेरिका के Tomahawk cruise missile के साथ कंपेयर किया जाता है तो इसके लैंड अटैक वेरिएंट शायद कुछ मामले में Tomahawk से पीछे भी हो सकता है और शायद कुछ मामले में Tomahawk से आगे भी हो सकता है। पर इसके जो एंटी शेप वेरिएंट है, जो बेसिकली मार्क थ्री के रफ्तार तक पहुंच सकता है, वो एक डेंजरियस हथियार है और इसे लेके अभी से अमेरिका को भी चिंता सता रहा है। पर दोस्तों जो भी हो, लॉन्ग रेंज के लैंड अटैक क्रूज मिसाइलों को लेके अमेरिका फिलहाल काफी आगे है, क्योंकि अमेरिका के कई सारे डिस्ट्रॉयर और बड़े आकार के जहाजों में भी Tomahawk मिसाइलों को तैनात किया गया है, जबकि रशिया अब तक बड़े मात्रा में कैलिबर मिसाइलों को अपने बड़े जहाजों में तैनात नहीं कर सका और रशिया फिलहाल हाइपरसोनिक मिसाइलों में ही अपने फोकस को आगे बढ़ा रहा है और शायद आने वाले भविष्य में हमें land attack long range missile में हाइपरसोनिक मिसाइल भी देखने को मिले। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को ही प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।